हाँ तो अब हम लोग 3.1 एक्सरिसाइज को देख रहे हैं आप पर आओ ज़र में इससाथ क्या दे रखा है आप लोगों को देखो यह पहले पार्ट में दिखा हुए कि कर लेंगे है इसको अब लोगों को यह चानते हैं कि इसको रेंगे पाय बै क्योंकि यह उपर रखते हैं एक यहां पर रखिए अ तो पाइबाइबा नेटी इंटु डिग्री तो टू फॉर्टी सो कर दोगे तो काटोंगे चिक्स-फॉर जाब पॉसे काट होगे, तो यह आपका आजाएगा, इतना आ जायागा, तो यह आ जागा, तो यह आजाएगा, तो 26, तो 26, पाई बाई 9, रेडियन, तो देखो कितना एजी लिए हो गया, अब मैं इसका फर्स, सेकंड कोश्टन के बारे में बात कर लेता हूँ, minus 47 degree 30 minutes तो अब मैं minus को अगर side कर दूँ बस माल लो minus नहीं है end में लगा देंगे answer में minus तो minus नहीं है तो अब इसको मैं क्या करूँँगा इसको separate लिखूँगा 47 degree plus 30 minutes ठीक है और 30 minutes को भी और अच्छे से लिखेंगे 47 degree plus 30 into में 1 minute और 1 minute में 1 by 60 देख लो एक मिनिट में 1 by 60 degree होते है तो अब से आप समलोग यहां लिख देंगे तो उस चीज को यहां पर देख लेंगे हम लोग तो यह 47 degree प्लस पहले इसको पूरे को convert करेंगे डिगरी में तो 30 into में 1 by 60 डिगरी और इसको इससे काट होगे तो टू टाइमस में कट जाएगा तो यह ओवरल 47 प्लस हाफ डिगरी आ जाएगा तो बहुत इजी और बहुत बेसिक कोश्चन इसको से काट होगे तो 94 प्लस 1 तो आपके पास आ जाएगा यह 95 by 2 डिगरी अब इसको रेडियन में करना है तो यह आप कर लो पूरा तो माइनस 47 30 मिनट्स इस इकल्स टू 95 by 2 डिगरी इंटू पाइब बनेट उरी हो जाएगा रेडियन में कनवर्ट ठीक है अब इसको काट सकता तो काट दो तो 5 से कट जाएगा मेरे इसाब से तो 5 से काट हो जाएगा 5, 4, 5, 1, 0, 5 5, 9, 0 36 तो कितना हो जाएगा माइनस 19 पाइब 36 रेडियन तो देखो कितना basic के लिए है कितना easily question होगे आपका यह तो अब हम solution 2 के बारे में बात कर लेते है question number 2 के solution की बात कर लेते है तो yes second question की बात कर लेते है first को छोड़ देते है second को छोड़ देते है बड़े बड़े हो सकते है तो third और fourth पहले कर लेते है तो वो third part को देखोगे आप लोग तो आपको देखा है 5 pi by 3 radian और इसको degree में चेंज करना है तो radian को degree में चेंज करना है तो degree measurement कैसे निकलता है 180 by pi into radian तो कितना हो जाएगा ये 180 by pi into radian 5 pi by 3 और ये हो जाएगा आपका degree ठीक है तो pi से pi काट दो और ये इस से काट ओगा तो 6 time में कट जाएगा तो ये आपका हो जाएगा 6 5 जा 30 degree हाँ नहीं स्वरी गलत लिख दिया गया 60 time में कट एगा ठीक है ना ये 60 time में कट एगा आपका ठीक है रोसे साब से करोगे है तो ये 300 degree आएगा 300 degree आगया 4th पार्ट के देख लेते है ऐसे ठीक है 7 pi by 6 radian तो इस कौम करेंगे तो 180 by pi 7 pi by 6 6 degree में हो गया भी है इसको से काटेंगे तो 30 और इससे पाई कर जाया गाए 73 जा 21 0 degree ठीक है आपके पास आजाए तो ऐसे कोस्चन होना है आपका तो इसी कोस्चन था आप करते हैं इसके फर्स्ट पार्ट की बाद आपके पास 11 by 16 radian दे रखा है और उसको हमें degree में convert करना था भई 180 by pi into 11 by 16 degree हो गया भी आपका ठीक है तो degree हो गया अब उसके साब से हम लोग इसको कर लेते हैं आपके सामने ठीक है देखो तो इसको मैं थोड़ा वही कर लेता हूं जैसे करते हैं हम लोग 180 by 22 by 7 मैं डिवाइड में था उपन लिख दिया उसको में ने 11 by 16 degree हो गया अब इसको से काट दोगे तो 11 टूजा जैक है ओर इदर से काट raw को टैमस में इसको फोर से काट होगे तो 45 टैमस में इसको फोर से काट ओके तो यह आपका फॉर टैमस में कर जाए तो नीचे एट आ गया उपर कितना आएगा वह देख लो आप लोग तो उपर आएगा आपका 45 इंटू 7 तो इसको सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तीन बचेगा और 20 और 831 तो आपके पास 11 पाइब 16 रेडियन इस इकोल स्टू कितना एगा 315 पाइब एट डिगरी पर हम लोग यहाँ पर सीनित नहीं रहेगा यह आपका इसको आगे भी हम लोग करते हैं तो आगे भी देखनो जाना मेरे साथ क्या करना है इसमें आगे तो आगे देखो वही ठीक है तो 7 बचेगा यहाँ 9 टाइमस में 72 किता बचेगा 3 तो यही तक खतम हो गया तो मैं इसको कह लिखूँगा अब देखो यहाँ पर आप मेरे साथ तो यह हो जायागा आपका 39 डिगरी प्लस 3 बाइट डिगरी अब इसको मैं इंटो में 1 लिखूँगा तो आपका यहाँ 39 बाइट इंटो में वन डिगरी और वन डिगरी मिनट में कितना होता है तो वन डिगरी मिनट में होता है 16 तो वन डिगरी इस 16 मिनट के बराबर होता है तो हम इसको और अच्छे से लिख ले गया है तो 39 डिगरी प्लस 3 बाइट इंटो में 60 मिनट ठीक है अब यह का तो 39 degree plus 45 by 2 minutes तो इतना minutes हो जाएगा आपके पास ठीक है अब हम लोग इसको अच्छे से काट लेते हैं फिर इसको भी अच्छे से तो 39 plus 40 22 minutes plus 1 by 2 minutes यह आजाएगा आपके पास ठीक है तो इसको अच्छे से कर लेते हैं अब इसको अच्छे से कर लेते हैं तो 39 degree plus 22 minutes प्लस 1 by 2 into 1 minute अब 1 minute को आप कैसे convert कर लोगे तो 1 minute आपका होता है 60 seconds में तो जाएगा 39 degree plus 22 minutes plus 1 by 2 of 60 seconds अब इसको शकार दो तो 30 आगया ठीक है तो आपके पास overall answer आजाएगा 11 by 16 radian is equal to 39 degree ठीक है ना 22 minutes और 30 seconds तो यह आपका इसका एक answer आजाएगा तो आप लोग ऐसे कर लोगे इस चीज़ को ठीक है तो यह चीज़ हो गई आपकी तब आगे हम लोग देख लेते हैं last part भी इसका तो वो भी ऐसे ही करना है आप लोगों को जैसे यह किया हुआ है तो लाच पार्ड आपको क्या दे रखा है यहां रहा कर देते हैं आपको दे रहा है last part में आपको 2nd part में दे रहा है minus 4 Radian मीना स्ने हो किस में करना में तो इसको भी में थोड़ी तीर साइड में घर नहींता हूं फिर एंड में लगा देंगे इस चीज को ठीक है तो इसको साइड में रख लेते हैं बस फूर रेडियन है तो फूर इंटू में बराबर इंटू में बन निटी बै पाई डिग्री ओजयेगा सुर्ष ना जाए एक होगा तो इसको और अच्छे सावल कर लोगा फूर इंटू में बन टी बाई ट्वंटी टू वाए सेवन ट्रॉट के सागार दो इसको सगार दो कितना हो जाए गाए आपका 11 ठीक है अब इसी को मुल्टिप्लाय कर लेते हैं यहाँ पर हम लोग तो कितना हो जाए गाए 360 360 टू सेवन टिकना 760 42 का 2 4 ठीक है और 737 2425 ठीक है तो आपके पास ही आ जाएगा 2 5 2 by 11 degree ठीक है अब डिवीजन कर लेते हैं इसी चीज की तो डिवीजन करेंगे तो देखो कैसे आएगा मैं डारेक्ट कर देते हूं हापर तो 11 11 11 22 ठीक है ठीक है 3 बचा आपका ठीक है अब उसके बाद इसको खरोगे तो 11 तूजर अगें 22 ठीक है फिर आपका 10 बचेगा 10 को यहां करोगे तो यह 99 नइन टाइम तो डिग्री ओगा बचा वन बाई 11 ठीक ना 1 बाई 11 बचा इन टूमें वह दिग्री में होगा तो मिनिट्स में कर देंगे तो यह मिनिट तो जाएगा अब इसको यह ओर पर आप रोपर सॉल कर ले दा है तो तू नाइन यह सकते हैं तो फाइव तैम्स में तो इसको सेकंद में कर लेना तो क्या जाएगा आपका टू टू नाइन डिगरी प्लस फाइफ मिनट देखो डायरेक्ट भी आप कर सकते हो जब आपको समझ में आजै डिवीजन में जो बसता हो साइड में लिख देते हो आप लोग ती हो जाएगा आपका फाइफ इसको करोगे दो फाइफ इंटू में 60 सेकंद्स अब इस से आगे जाए गई नहीं ठीक ना था टू टू नाइन प्लस फाइफ मिनट और यह तीन सो सेकंड हो गया तीन सुभाई लेवन सेकंड तो कित्ती बर में कटेगा हो चीज देख लो आप लो तो यह तू टाइम्स ठीक है और फिर इसलिए वो आंसर होगा तो माइनस फोर रेडियन अब देखो माइनस लिख रहा हो में साथ की साथ वो बराबर हो जाएगा माइनस 20 टू टू नाइन डिग्री फाइफ मिनेट और 27 सेकंड इतने डिगरी के बराबर यह आपका होगा तो ऐसे आपको यह कर लिए तो आप यह चेक कर लो देख लो इसको तो चिह है करें उनलチャ्ट बच्चो अब हम लोग क्या देख रहें हम लोग देख रहें हैं आप पर क्रेंग्रोमेटरी 11 ध्लाइस बाद करें तु टरिणो मैटरी माउम्हां को क्यों होता है वो यह जा जैण है उर क्या इसका बेसिक है जैसे मीज़मेइट्री एक ट्राइगोन थे मेहन पर देखो रहे हैं मेजरमेंट होता है कि मेजर्मेंट होता है और ट्राइगोन मतलब ट्राइंगल की साइड का ठीकिक ना साइड of TRIANGLE चुग एट तो इन दोनों को मिलके तरडोब आपके में लिए ट्रीजमाह्न लिए Lichter के लिए बीजिस सहाँ i7 डिफाइटी गान लोग तभ करते हैं मिलत मैंजुरिंग। करता है कि सीच को सायड को ट्रेंगल की ट्रेंगल की साट को मेजर करने के निवेंदी हम लोग हैलफू रखते हैं यहाँ पर तुम ट्रिgnometric में बेस से Re-start करें अगर हम लोग तो सबसे जहां हम लोगक डिफाइन खरते हैं पिए एंगल्स तो एंगल्स ओता है आपका किसी भी बेसे इसे आपत एक क्लोक वाइस्ट में एंगल को रोटेट करते रोटेट करते 2 मारें बेस्थाइड आपकी इनिशियल और इसकο आपने में रोटेट कर दिया तो आपका पॉजिटिव एंगल कहलाता है और सेम कीज़ को आपने क्लोक्वाइज में रोटेट कर दिया तो आपका नेगेटिव एंगल कहलाता है और आपको अगर किस ने बोला तो देखो यहां पर एंगल को कैसे मेजर करते हो वन डिगरी आप इस टाइम पर हम लोग एंगल को क्या बोलेंगे वन डिगरी जब आपका 360 रोटेट हो जाता है ठीक ना इतने उसमें ठीक न इनीशियल साइड का इतना हो जाता है आपका तो हम लोग एंगल को रोटेट एक तो होता आपका डिगरी मेजर में और दूसरा होता है आपका रेडियन मेजर ठीक ना ऐसे डिगरी मेजर में आपका क्या होता है जैसे आपका कोई भी छोटा सा ऐसे बना देते हैं हम लोग और यह इसका सिंबल हो जाता है और रेडियन में आप कहले लिख सकते हो होता है और एक मिनिट में 60 seconds होते हैं तो यह आपका seconds हो जाता है ठीक ना तो यह चीज याद रखनी है आप लोग ओको ठीके एक डिगरी आगर आप लोगोने एंगल रोटेट करता तो इसमे 60 मिनट होते हैं और इन्य को आप उल्टा भी कर सकते हो कि एक मिनट में एक मिनट में 60 को नीचे ले जाओ 1 by 60 of degree होता है इतना आप क्या सकते हो एसे एक सेकेंड में 1 by 60 of minutes होता है ठीक ना तो यह सारी चीज़ बेसिक है आपका unitary method से आप निकाल सकते हैं एक तो यह चीज हो गही और दूसरा यह measurement हुआ कि जब आपका 180 degree 180 degree angle rotate होता है तो it is equals to pi radian it is equals to pi radian this is the relation between degree and radian, अगर आपके पास 180 degree होता है हाँ, तो देखो, तो हमें पता लग गया कि 180 degree बराबर होता है pi radian के, तो अब हम क्या कर रहे हैं यापर देखो मेरे साथ, तो एक degree कितने के बराबर हो जाएगा तो हम क्या सकते हैं कि 1 degree जो है वो is equals to pi by 180 radian इतनी radian के बराबर हो जाएगा, अगर आप से कोई बोलता है, 30 degree बताओ तो दोनों तरफ 30 से multiply कर दो ठीक ना तो 30 into pi by 180 radian ठीक है, तो इस से इसको काट दो, तो इस 6 6 ताइम में कट जाएगा, तो इस पाई by 6 radian ठीक है, तो इसी से generalized formula में लोग निकाल सकते हैं, similarly यह 45 है, तो दोनों तरफ 45 चे multiply कर दो, तो 180 by 45 ठीक है, तो यह आपका 45 degree हो जाएगा ठीक है, तो यह आपका हो जाएगा कितना, इसको से काट होगे तो 4 टाइमस में कट जाएगा, तो पाई by 4 radian के बराबर आजाएगा, ठीक है, तो यह radian में आ गया, तो अगर आपको radian measure निकालना है, मनलब आपको अगर radian measurement निकालना है तो इस इक्वेल स्टू, पाई by 180 of degree, इंटो में degree हो रहा है यहाँ पर, degree measure, तो ऐसे यह formula आपके सामने, यह formula आपके सामने आ जाएगा, तो अगर आपको किसी को भी radian में निकालना हो, तो आप क्या करोगे उसे, पाई by 180 से degree measure से multiply करता हो, जो भी degree होगा, जैसे अगर आप से किसी ने बोल दिया, आप से किसी ने बोला कि में मेरे को 210 degree बताओ, 210 degree कितने radian के बराबर होता है, तो मैं कह दूँगा कि 210 degree पूछना है, यह यह लो भाई, जैसे पाई by 180 से multiply कर दो, into में यह जो degree उससे multiply कर दो, तो यह equal to हो जाता है, इतने radian के, इसको इससे गाहिट दो, 37 जा, 36 जा, तो 7 pi by 6, radian is equals to 210 degree, तो देखो कितना easy आगया आपके सामे, ठीक ना, जैसे समझ में आती है आप लोगों को, तो ऐसे हम इसको कर लेते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद एक और generalized फार्मला हम लोग निकाल लेते हैं, इस बे, ठीक है, उस चीज़ को भी आप मेरे साथ देख लो, क्या चीज़ है आपके पास, यह चीज़ है, अब इसी से हम लोग एक और फार्मला निकाल लेते हैं, रेडियल फोक्या, यह बिल्टा कर लेते हैं, ठीक है, चलो, स्को अद़ित अ निसे, कसे ऐसे उ आप नभी प्याइबर असे कुरस्ट ऑप और, अरटा प्रामञल लोग चिज़ को ब्ड़िंग, ऑपि लिश सब की ट्रीक है, एक रेडियन जो है ठीक है, तो इस चीज़ को और अच्छी से अबर आपका कितना हो जाएगा जैसे वन डिग्री लिखाते है इसके नीचे ले जाके तो 180 वाइप उल्टा हो गया इतना डिग्री हो जाएगा एक रीडिन इतने के बराबर है अब आप से कोई बोलता है पाइब फॉर रीडिन कितने के बराबर है तो दोनों तरफ मल्टिप्लाइ कर देते हैं तो पाइब फूर इंटू 180 वाइप आई डिग्री ठीक है ठीक है तो या जाएगा आप इसको सबस्क्राइब आए तो 45 टाइम समकर जाएगा तो इस फोटी फाइफ डिग्री के बराबर आजाएगा असडिक जैसे अबने निकाला था सेवन five by six एन तो सेवन five by six की बात कर लो सेवन पाइब एक निपक्तिए निए बराबर है तो एक रिडियन इतने बराबर तो तो अंग सब्सकित करें त्यां सी यह यह सबॉल छइगा अपर इससे अगैसे थरी टाइम से तौल एटनी उल्तेरों आओ यतना दिक्री आ जाएगा ठीक ना तो जैसे सब एंगरी उनद में कला था वैसे यह तigen Früh को डिगरी मेजर निकालना है तो विच इस इकोल स्टू 180 भाइपाई रीडियन मेजर अना जो भी रीडियन आपका है उससे मल्टिप्लाय कर दो यहाँ पर यह तो मुल्टिप्लाय करा है मैंने वन एटी भाइपाई इंटू मेरेडियन मेजर जो तो यह दो जन्रलाइजड फामला आपके यहां पर आ जाते हैं जो आपको दो गरीडियन में कैसे निकालते हैं तो यह चीज आ जाती है अब इस पर थोड़े से प्रेद्जन यह चेक कर लो डिकरी मेजरों करना है तो देखो मेरे साथ क्या दे रखा है आप लोगों को जीए न करना है तो अब मेरे साथ आप लोग की दिग्री को रेैंट में अब्र सक्या रूट करना कून ठीक है तो देखो क्या दे रखा आपको degree measure दे रखा rating निकालना है तो हम लोग जानते है कि दोनों को degree is equal to 180 by pi by 180 pi by 180 into में 25 degree measure rating निकालना है तो आपके पास क्या होता है 1 pi by 180 into degree measure तो हम लोगों को यह आ जाएगा तो यह चीज करोगे तो इसको काटोगे आप लोग तो 36 5 तो 55 by 36 यह radian हो जाए ठीक है तो यह एक हो गया अब मैं अगर बात करता हूँ आपसे first example की तो example 1 का solution लेते तो इसका अगर मैं solution लोग अगर आपके सामने तो इसको समझो आप लोग मेरे साथ क्या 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 आपको दे रखा है 40 degree 20 minutes अब मैं इसको थोड़ा सेपरेट करके लिख देना हूँ कि आपके पास ऐसा कुछ दे रखा है 40 degree plus 20 minutes ठीक है अब हम लोग इसको basically और अच्छे से देखो deep में लिख रहा हूँ मैं इस चीज को ताकि को अच्छे से किलिए हो तो मैं इसको one minute अलग कर देता हो 20 into one कर देता हूँ है तो वन मिनाट अलग कर देता है अब इसको मैं degreeaces करने एक कोशिश करता हूँ तो देखो ज़रा one minute में कितने डीगरी होते ह्लेक्ट से यहाप轉 मेरीट में कर देता है तो 40 degree प्लस 20 इन्टू 1 बाई 60 डिगरी ठीक ना यह डिगरी में कनवर्ट अभी पूरा एक डिगरी में हो गया इसको इसको आप काड़ दोगे इससे आप काड़ दोगे थी तो यह आप क्या पास आजाएगा 40 प्लस 1 बाई 3 डिगरी अब डिगरी को रेडियन में कनवर्ट करना है हम लोग क्या करेंगे इसको सेम चीज जितना भी आता है आपका यह आजएगा 121 तो 121 बाई 3 डिगरी है अब इसको रेडिय उन्मे करना है तो पाई बाई 180 इंटू 121 बाई 3 रेडियन अभी के साटी से पके रेडियन में convert हो गया, अब आप इसको काट सकते हैं, जिससे के आप काट सकते हैं, तो एक बर try कर लेते हैं, काट के, तो यह कुसी से कटता है, तो 3 से कटेगा नहीं, चलो, यह से आगे नहीं कटेगा, तो आप लोग इसको direct कर सकते हैं, तो 121 by इसको से multiply करोगे आप तो 0, 3, 4, और यह 5, और यह पाई, रेडियन, ठीक न, तो यह आपके पास answer आजाएगा, ठीक न, अगर कट सकते हैं, तो काट देना है, अब बात करता है, एक्जामपल नमबर 2 की, ठीक है, एक्जामपल नमबर 2 की बात करो, अगर मैं यहापर, तो देखो, दे रखा है, आपको 6 र डिग्री में, ठीक है, मुलब डिग्री निकालना है, तो क्या concept होता है, उसके लिए हमारे पास, तो हम लोग जानते अच्छे से, कि यह हमारा 6 रेडियन है, डिग्री में आप उसको करोगे, तो 180 by pi से multiply कर दोगे, into में जितना भी रेडियन हो, 6 और यह आपका हो जाएगा, डिग्री, ठीक है, ठीक है, basic knowledge मेरे यह कहता है, कि मतलब मैं यह समस्ता हूँ, इस चीच को कि अगर उपर pi की इटम रहेगी, तो रेडियन में रहेगा, और pi की इटम नहीं रहेगी, मतलब डिवाइड में चले जाए, ताकि कट-कटा जाए हो, और वो हमारा डिग्री में हो आपका, यह मैं डिग्री इदर ना लिख के दर लिख रहा हूं, तो इसको उपर लिख दो, तो 180 इंटू 6 इंटू 7, divided by 22 डिग्री आ गया, चलो कुछ तो कटे गई, तो कुछ काट देते हम लोग इसको, यह 90 और यह आपका 11, तो कितना आ जागा आपके पास, इसको 90 को इससे मिल्टिप्लाइ करूंगा तो, 540 और प्लस, आपके पास आजाएगा यह 7, तो 540 इंटू 7, 0, 8, 2, ठीक है, ठीक है, तो यह आपके पास आजाएगा, 378, 00 by 11, डिग्री, ठीक है, अब इसको उमलोग डिवाइड करते हैं, यहापर डिवाइड वाली टेक्री, इससे मारा थोड़ा कैल्कुलेशन और अच्छा हो जाएगा, तो 6 रीडियन को हम कितना बेसिक सॉल कर सकते हैं, तो वो चीज़ हम लोग यहाँ देखते हैं, तो देख़ों, इसको इससे मैं डिवाइड कर देता हूं, यहाँ पर, तो कितना आता है, 3780, तो कितना आता है, 11 33, 33, 480, 4 ताइमस में 44, 40, 3 टाइमस में 33, 7, 7 अलग हो गया, तो मैं इसको ऐसे लिखोंगा, 343 डिगरी प्लस 7 बाइ, यह डिवाइड बाइ, 11 डिगरी, ठीक है, ऐसा हम लोग इसको करेंगे, फिर उसके आदम लोगों पता है कि इसको मैं और भी अच्छे तरीक से लिख सक करता हूं, 343 डिगरी प्लस 7 बाइ, 11 इंटू में 1 डिगरी, और 1 डिगरी हमारा किसके बराबर होता है, तो 1 डिगरी हमारा बराबर होता है, 60 मिनट के, है ना, 1 डिगरी बराबर होता है, आपका 60 मिनट के, ठीक है, तो इसको मैं 60 मिनट में कर दूंगा, तो 343 प्लस 7 बाइ 1160 इन्टू में 60 यह हो गया मिनिट में पूरा ठीक है अब इसी को और अच्छे से देख लेते हैं लोग अच्छे से समझ किये तो कितना आ जाएगा आपके पास इसको मैं अच्छे से लिख देता हूं 343 डिग्री प्लस 760 इसको इससे करोगा तो 42 तूब यह बाई 11 minutes अब इसको भी वापस से ऐसे डिविजन करते हैं जैसा हम लोगों ने सकी करीए ठीक है तो इसकी डिविजन जैसे करीए वैसे इसकी करते हैं तो कितना है आपके पास 420 इस डिविजल बाई 11 तो इसको कर लेते हैं यहां पर तो यहेस 1133 थैक है तो कितना ब ठीक है एट टाइम से में 88 हो गया तो बच गया आपके पास ठीक है अब उसके बाद आपके पास टू बच गया तो हाँ बस टू बच गया छोटा हो गया यहीं तक खत्म हो देगी ठीक है तो यह आ जाएगा तो बिसको कैसे लिखेंगे हम 343 degree प्लस आंसर इस 38 38 minutes प्लस जो बचा आपका 2 by 11 अब minutes को हम लोग सेकेंड में चैंज कर लेंगे 343 degree प्लस 38 minutes प्लस टू इन टू में यह सब कुछ मैं बिलकुल बेस से समझा रहा हूं आप लोगों को ताकि बिलकुल किलियर हो जाए आपके mind में 343 degree 38 minutes प्लस टू बाइ 11 इंटू 60 seconds यह मिनट था इसको मैंने एक मिनट में 60 seconds होते हैं तो चील आप देख सकते हैं आपके तो 60 seconds में convert करते हैं चलो अब आगे देखते हैं इसको तो 6 रेडियन हमारे पास क्या आ जाता है थोड़ा साही से लिग जाता है इंपर 343 plus 38 minutes ठीक है 38 minutes आ रहा है आपका प्लस यह कितना हो जाएगा 120 अब इससे आगे हम करनी सकते seconds आगे हम जाने पाएंगे तो जितना भी answer यहां division करके आ जाता है डिवाइड करके जितना भी answer यहां पर आ जाता है तो उतना हम लोग यहां लिख देंगे ठीक हैं तो 120 को आप 11 से divide करोगे तो यह 11 कि वन टाइम से ठीक है ना वन टाइम में चली जाएगा फिर टैन हो गया तो यह 0 लगा दिया तो एक और 110 आ जाता है ना तो यह 10 टाइमस में चले जाएगा उसके बाद जो बचेंगा उससे में कोई मतलब नहीं है तो आंसर इस सिक्स रेडियन तो इसली आप देख सकते हो कि सिक्स रेडियन ठीक ना इसको में थोड़ा से लिग देता हूं 343 डिग्री प्लस 38 मिनट प्लस 10 सेकंट और आगे होगा तो हो जाएगा से मारकों मतलब नहीं सेकंट को मागे और नहीं डिवाइट कर सकते है ठीक है तो कितना हो जाएगा 343 38 मिनट और 10 सेकंट इस इस दी आंसर पूर डिग्री टू रेडियन टू डिग्री मेजर्मेंट तो यह आप यहां पर कर सकते हैं तो आप यह देख सकते हैं यहां पर उर्मेट पर कर दो आप सकते हैं यहां पर कर दो हैं पर में पर दो हैं दो हैं…